नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। इंस्टेंट मैसेजिंग एप्लीकेशन WhatsApp की हेकड़ी खत्म हो गई है। अब उसने विरोध के बाद नई डेटा शेयरिंग पॉलिसी को फिलहाल टाल दिया है। नई पॉलिसी में फेसबुक और इंस्टाग्राम का इंटीग्रेशन ज़्यादा था, जिसकी वजह से यूजर का व्हाट्सएप डेटा फेसबुक से भी शेयर किया जाता। व्हाट्सएप पर फेसबुक का पूरा स्वामित्व है, इसलिए लोगों को इस बात की आशंका बढ़ गई कि उनके जो निजता है उसका उल्लंघन करेगा अपने बिजनेस के लिए, और इसका विरोध शुरू हो गया। लोग शिफ्ट करने लगे टेलीग्राम और सिग्नल पे। इसका नतीजा ये हुआ कि व्हाट्सएप जो है उसने अखबारों में विज्ञापन दिया, और जब उससे भी लोगों की नाराज़गी खत्म नहीं हुई तो नई पॉलिसी के लिए जो उसने 8 फरवरी की डेडलाइन रखी थी उसको आगे बढ़ाने की बात कही है, और ये कहा है किसी का अकाउंट बंद नहीं होगा। इस बीच वो उसने कहा है कि लोगों की आशंकाओं को वो दूर करेगा। एक ब्लॉग पोस्ट में व्हाट्सएप की ओर से लिखा गया है कि हमें बहुत से लोगों से सुनने को मिला है कि हमारे हालिया अपडेट को लेकर के भ्रम की स्थिति पैदा हो गई है। इस अपडेट के जरिए हम फेसबुक के साथ पहले से ज़्यादा डेटा शेयर नहीं करेंगे। इससे पहले भी एक ब्लॉग के जरिए व्हाट्सएप ने सफाई, सफाई दी थी कि न तो हम किसी के message या कॉल देख सकते हैं और न ही फेसबुक। बता दें कि व्हाट्सएप ने 4 जनवरी को इन ऐप अधिसूचना के जरिए नई निजता को घोषित करते हुए अपने यूजर्स को सेवा की शर्तों और गोपनीयता की नीति के बारे में अपडेट करना शुरू किया। व्हाट्सएप ने इसमें बताया कि वह कैसे यूजर्स का डेटा का प्रोसेस और उन्हें फेसबुक के साथ किस तरह साझा करती है। अपडेट में यह भी कहा गया कि व्हाट्सएप की सेवाओं का उपयोग जारी रखने के लिए उपयोगकर्ताओं को 8 फरवरी 2021 तक नई शर्तें माननी होगी, और इसी के लेकर के विरोध शुरू हुआ। कारोबार जगत के कई दिग्गजों सहित तमाम लोगों ने ये अपना शिफ्ट करना शुरू कर दिया। और आपको बता दें कि भारत में व्हाट्सएप के जो संख्या है यूजर्स की वो 40 करोड़ से अधिक है। वैश्विक स्तर पर व्हाट्सएप के सबसे बड़े बाजारों में से एक है भारत। व्हाट्सएप की सेवा और निजता नीति में हालिया बदलाव को लेकर बहस छिड़ी और कई प्रयोगकर्ता जो है व्हाट्सएप के प्रतिद्वंदी मंचों टेलीग्राम और सिग्नल पर शिफ्ट हो गए। इनक्रिप्टेड messaging app सिग्नल और टेलीग्राम को एप्पल और गूगल के ऐप स्टोर से डाउनलोड में भारी उछाल देखने को मिला। इसके उलट फेसबुक के स्वामित्व वाले व्हाट्सएप के डाउनलोड में गिरावट देखी गई और उसी का नतीजा हुआ है कि अब व्हाट्सएप को झुकना पड़ा है। देखिए, whatsapp, facebook, इंस्टाग्राम सब एक ही के पास है, एक ही कंपनी के पास मालिकाना हक है। और जो होड़ मची है वो बिजनेस की प्रतिद्वंदिता है, यानी कि बिजनेस से कैसे ज़्यादा से ज़्यादा कमाए। जो काम अभी तक गूगल कर रहा है कि उसके बहुत सारे एप्लीकेशंस हैं और एडसेंस जो है उसमें विज्ञापन देता है और बहुत सारे जो एप्लीकेशंस है उसको वो फ्रंट के रूप में इस्तेमाल करता है और एडसेंस जो है बैकअप देता है। ठीक उसी तरीके से व्हाट्सएप की पॉलिसी ये थी कि फेसबुक से वो पैसे कमाए और उसमें व्हाट्सएप से डेटा का इस्तेमाल करे।
हालांकि बार बार ये कहा गया कि आपका निज, आपकी निजता का उल्लंघन नहीं होगा, अभी भी आपका message और जो भी आप शेयर करते हैं कंटेंट वो end to end encrypted रहेगा, हम आपके फ़ोन कॉल भी नहीं सुनेंगे। लेकिन प्लानिंग ये थी कि जो आप, आपको बिजनेस की फैसिलिटी दी जाएगी, आप बिजनेस करेंगे, मान लीजिए किसी कंपनी से कुछ ऑनलाइन ख़रीदते हैं, वो जो डेटा है वो डेटा जो है ये फीड करता फेसबुक पे, ताकि जब आप मान लीजिए कि आप रहते हैं बिहार में और पहुंचते हैं दिल्ली और आपने किसी कंपनी से चलने से पहले पिज़्ज़ा या बर्गर मंगाया तो वो आपका टेस्ट जान गया और दिल्ली पहुंचते ही फिर आपके फेसबुक पे वो उन सब कंपनियों के विज्ञापन मिलने लगे हैं। कुछ इस तरीके की प्लानिंग की हुई थी कि आ, आ, इसको WhatsApp को बैकअप कंपनी के रूप में इस्तेमाल करेंगे, जो हमें message देगा कि किसका क्या इंटरेस्ट है, किसमें रुचि है, और उसका जो है हम फेसबुक पे विज्ञापन के रूप में कमाई करेंगे उससे। उसी चीज़ को धक्का लगा है। और ये जो ये प्लानिंग ले रहे हैं वो गूगल से ले रहे हैं। जैसे गूगल का मान लीजिए कि YouTube channel है, तो YouTube channel के लिए जो वो बैकअप का इस्तेमाल करता है, एडसेंस का इस्तेमाल करता है, यहाँ से message यूट्यूब पे जैसे ही आप सारी सूचनाएं उसमें डालते हैं कि आ, किस सब्जेक्ट के बारे में है, क्या इसमें है, क्या आप टैग देते हैं, क्या टाइटल देते हैं वगैरह वगैरह, उससे उसको पता चल जाता है और वो एडसेंस को वो इन्फॉर्मेशन शेयर कर लेता है, वहाँ से वो विज्ञापन जुटाता है। तो ये पूरा मामला बिजनेस का है जिसे लोगों ने नकार दिया है। अब ये देखते हैं कि आगे चल करके ये अभी तो इसने टालने की घोषणा की है और क्या ऐलान करते हैं, क्या अपना कदम पीछे खींच लेता है या लोगों के बीच में सफाई दे करके और आगे नया कदम उठाता है। तो आप रहिए ना बेखबर, देखते रहिए इन खबर। Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।